वैसे तो इगल सम्मूंदर से बड़ी बड़ी मचलियों को या फिर जंगल से बड़े बड़े जानवरों को अपने पंजों में दबोच कर उड़ जाता है लेकिन सम्मूंदर में एक छोटा सा जीवे जिसके पास जाने से भी इगल बहुत ज़्यादा डरता है और वो केकड़ा इगल की आखो को भी ढख देता है और जब चील की निगाये ढख जाती है तो ये भले ही आसमान का राजाओ उस छोटे से जीव के सामने सरेंडर कर देता है